स्पोर्ट से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूले I have with me someone whom you've seen a lot many times and in times to come you'll see him more often नीरच चोपड़ा, the Asian Games Gold Medalist, नीरच सबसे पहले तो आपको बहुत-बहुत बदाई, World Championship Junior Gold, Commonwealth Games Gold, Asian Games Gold, आगे क्या देख सकते हैं? जी आगे देखो, World Championship World Olympic Games हैं, उनमें भी ऐसी कोईशिश करेंगी, ऐसी चलते रहे हैं नीरच, हम आथलेटिक्स की बात करते हैं, तो एक आपका एक ऐसा common नाम है, जो हर कोई बोलता है, बोलते हैं कि जो एक track and field में भारत को आज तक Olympic middle नहीं मिला है वो एक अगर कोई आदमी ला सकता है, तो वो नीरच चोपड़ा है, और Tokyo 2020 Olympics शायद से वो जगा होगी, Tokyo, जहां पे वो ऐसा होगा तो कहीं कोई pressure? नहीं जी pressure कुछ नहीं है, अपना hard work करेंगे और अपना जी जान लगा देग Olympic में अच्छा लगता है और उन पर जब हम खरा उतरते हैं फिर और भी अच्छा लगता है, तो कोशिश करते हैं कि और ज्यादा hard work करें और Olympic की तहरी आची करें आपका एक peculiar सा अलग सा style है जब आप javelin थ्रो करते हैं तो आप काफी पीछे से ही थ्रो कर देते हैं उसके बाद जो momentum है उसको जाने देते हैं हमने Asian Games में भी देखा शायद से जो आपकी पहली थ्रो थी 83 के करीब 83 से थोड़ी सी उपर जो आपने मारे थी उसी में आपको celebration करने लग गए तो competition ऐसा लगा नहीं कि आपके लिए है वहाँ पर जी बिल्कुल ऐसे competitor अच्छे थे वहाँ पर एक 91 मीटर एक चैनिज टाइप एक और दो तिन थ्रोर थे 85 पलस के लेकिन वही है कि जो जी दिन चलता है उसका ही दिन होता है वो पर हां एक हमको पता लग जाता है जब भी हम तरो करते हैं कि हां यह तरो अच्छा गया है या कैसा गया है तो अपने आप अंदर से फिलिंग आजाती है अपनी थोड़ी जर्नी बताइए क्योंकि एक नीर आपका ऐसा लगा कि आप तब आए हैं सीन में जब आप वर्ल्ड जूनियर गोल जीत कराये थे अंडर 20 का जब गोल जीत कराये इतना स्पोर्ट्स में इतना वो नहीं आता है क्योंकि अगर अगर हम बात करें ओलम्पिक लाओ लिया एसिन गेम्स कोमन वैल्स लाओ इन पर कॉंटिनु मैडल आते हैं तो उसी को उसी पे लोग ज्यादा दियान रखते हैं लेकिन उससे पहले जैसे काशिनात नायक सर ने मेरे मेरे मैं है कोंवाल्ड गेम्स में ब्रोन जिता था एन्वár wanny का लाया तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा आने लगे थोड़ा हाइलाइट में जेवलिन उसके बाद फिर वर्ड जुनियर मेरी कोड बना था और उसके बाद ही थोड़ा जानने लगे लोग और कोशिस की महने की परफॉरमेंस को कॉंसिस्टेंट रग तो वो कॉंसिस्टेंट अभी तक और उसकी का फायदा मिल रहा है निरज यूथ आईकॉन तो आप बनते जा रहे हैं, इक स्टाइल आईकॉन भी बनते जा रहे हैं, यह जो ग्लैमर है, एकस्पेक्टेशन भी बढ़ती है, प्रेशर भी बढ़ता है, हाला कि आप जादार अपनी ट्रेनिंग बाहर करते हैं, उससे एक फायदा मिलता है आपको जी बिल्कुल देखो बाहर हम इसलिए करते हैं कि हमको competition बाहर मिलते रहते हैं कि वर्ल्ड लावल के और पटेयाला भी training की थी और बैंगलोर भी हमने की थी national camp में बिल्कुल परबार का ये फायदा है कि हमको अच्छे competition मिलते रहते हैं अच्छे athletes के बीच में और उसका ये फायदा होता है कि एक वर्ल्ड लेवल के competition होते हैं तो एक नोर्मल बात लगते हैं उनके बीच में फिर खेल के परिवार को बट मिस करते होंगे जी कभी पहले गर त अच्छा करें उसके बाद फिर olympics के लिए अपना जीजान लगाएंगे 88.06 आपने जो फेका था जाबलिन अब बोल रहे हैं कि 90 मीटर अगर कोई मार सकते हो नीरच चोपड़ा है शाहद से अगर आप 90 मीटर मारते हैं तो वहां पर आपका एक olympic में मेडल भी पका है तो उसके लिए कोच के साथ किस तरह थी अलगत से अलगते हैं बड़ा स्वागत हुआ था तब शायद से ऐसा भी था कि आप Olympics के लिए qualify कर जाएंगे क्योंकि आपका mark था qualify mark बट लाइफ कितनी बदली है उस दिन से Commonwealth Games, Asian Games अब आने वाले काई जी बिल्कुल 2016 में कोशिश थी कि Olympics के लिए qualify करके वहां पर कोशिश करेंगे अपना medal जीतने की पर मैं दस बारा दिन लेट हो गया क्योंकि क्वालिफाई नहीं कर पाया था और उसके दस बारा दिन बाद ही एक World Junior record किया 86.48 मीटर का और काफी लाइफ चेंज हुई उसके बाद क्योंकि लोग जानने लगे एकस्पेक्टेशन बढ़ने लगी और हमने भी फिर वर्काउट जादा बढ़ा दिया उसके बाद Asian Championship में गोल्ड आया फिर Commonwealth गोल्ड Asian Games गोल्ड तो अभी World Championship और Olympic से रहते हैं और कोशिस है कि अपनी जरनी ऐसी कौन है दोस्तों फोन उठाइए और फड़ा फट स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजे क्योंकि 17 सितंबर दुबाई से स्पोर्ट्स तक पर exclusive सलाम क्रिकेट एशिया कप पर जिसमें भारत पाकिस्तान के दिगज होंगे 11 दिगज होंगे जिसमें से 6 वर्ल्ड कप विनर्स हैं और दो ऐसे हैं जो वर्ल्ड T20 जीते हैं जी हाँ आठ वर्ल्ड चैंपियन्स एक मंच पर एक साथ सिर्फ स्पोर्ट्स तक पर आपको सब्सक्राइब करना है और नोडिफिकेशन की घंटी को बजाना है